चंदिगर्ड और राजिस्थान से एक कारिगर बुलाए गए हैं धौलपुर से खास पत्थर मंगवाया गया है क्यूंकि पाउटा साहिब में एतिहासे गुरुद्वारे में बनने जा रहा है विश्व का पहला कवी दर्बार जी हाँ गुरु की नगरी पाउटा साहिब में एक ऐसी इमारत बन रही है जो पूरी दुनिया के लिए अजूबे से कम नहीं होगी और ये अध्भुत कवी दर्बार पूरे विश्व में एकलोता माच्र प्रदेश में ही होगा गुरु गोविन सिंग्गी ने पाउटा साहब में अपने साड़े चार साल के प्रवास के दुरान बहुत जो कवे सरंचनाये हैं या जो गुरु गरंद साहब की जो बहुत से श्लोक हैं उसकी जो रचना है वो यहां पर हुई या जो उसके बारे में विचार है वो यहां बैठ कर आए गुरु साहब यहां पर रोशाम को बैठ के कवी दर्वार का आयोजन करते थे इतिहास में लिखा है कि गुरु गोविन सिंग जी ने 1683 में पाउटा साहिब गुरु द्वारे की नीव रखी थी इसी दोरान गुरु गोविन सिंग जी ने यहां पर 52 कवियों की साथ कवी दर्बार की शुरुआत की तब से यहां हर साल 52 कवी अपनी रचनाएं पेश करते हैं हर पूर्ण मासी पर यहां कवी दर्बार लगाया जाता है जिसमें दूर दूर से कवी भाग देने के लिए आते हैं अब तक इस एतिहा से गुरुद्वारे में 320 कवी दर्बार का आयोजन हो चुका है इस बार जो कवी दर्बार लगेगा वो 321 होगा इस जिले में जो है सबसे अच्छा कवी दर्बार बन रहा है पूरे विश्व देविचे का अपनी महंगता है और एक कवी दर्बार एस्थान दस्में पाशा नो दस्में पाशा दे टैम तो एक कवी दर्बार दे चलदा आ रहा है उस तेम दस्में पाशा ने अपने कवी दर्बार देविचे बोँजा कवी रखे सी कहते हैं कि ऐसा कवी दर्बार दुनिया में कहीं और नहीं है पाउटा साही में बनने वाले दुनिया के पहले कवी दर्बार को सुन्दर और अध्भुत बनाने के लिए हर कोशिश की जा रही है खास कारिगर और पत्थर तो है ही इसके अलावा गुर्द्वारे में 52 तरह के फूल भी लगाये गए हैं जो गुर्द्वारे की सुन्दरता में चारचान लगा रही है कभी दर्बार को बनाने का काम अपने अंतिम पड़ाव पर है और माना जा रहा है कि जब ये बन कर तयार होगा तो किसी राज़ा के दर्बार से कम नहीं होगा कहा जा रहा है कि जल्दी इस दर्बार का काम पूरा हो जाएगा जो इसको बहुत सुन्दर से बढ़ा जा रहा है और ये देखने लाइक रोगा आपसे एक सुंदर अजिम्बा होगा जो सावे सहसार में जो है सबसे अलग इसकी जो हो महत्तरा होगी। गुर्दवरा पॉंटास्वा हमाचल परदेश वेच है इते गुरुम सावने शेहर आव साया। पॉंटासाहिब गुरुदवार में लोग दूर दूर से शीष्णवाने के लिए आते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए इस कवी दरबार की बिल्डिंग का निर्मान नए सिरे से करवाया जा रहा है। और जिस हिसाब से दरबार का काम हो रहा है लगता है आने वाले समय में प्रेटिकों की संख्या में बढ़ोतरी ज़रूर देखने को मिलेगी। बिरो रिपोर्ट एटीवी भारत 2400 घंटे लगातार खबरे देखने के लिए डाउनलोड करें इटीवी भारत है। झाल